If you really want to become something in life, be a sportsman. Sports ने हमारे देश को बहुत सारे प्राउड मोमेंट्स दिए हैं और जब जब विदेशी धरती पर नेशनल एंथम बजता है तब तब हर हिंदुस्तानी का सर गर्व से ऊंचा हो जाता है। ऐसे बहुत सारे प्राउड मोमेंट्स दिए हैं Indian Hockey team ने। हमारे बहुत सारे Hockey प्लेयर्स के टैलेंट को पूरी दुनिया ने माना है and they have inspired an entire generation. और आज हमारे साथ इस शो पर हैं एक ऐसी ही शख्सियत। Please welcome former captain of Indian hockey team mister Gagan Ajit Singh.
Thank you thank you very much, thank you ji.
Welcome पाजी। Thank you so much पाजी, आप टाइम निकाल के हमारे टॉक शो पे आए एंड इतने बिजी स्केड्यूल में से आपने हमें टाइम दिया। First of all thank you very much.
नहीं नहीं, आपका भी बड़ा Thank you, आपने बुलाया, ये बड़ा अच्छा शो है यूट्यूब पे।
Thank you, thank you पाजी। सो भाई first of all congratulations, Indian team ने 2020 ओलंपिक्स में इतना धमाल मचा दिया है और they have won a medal and बहुत बहुत मुबारकें आपको।
Thank you, thank you.
उसके बारे में पाजी आप क्या कहना चाहेंगे?
Hockey हमारी एक नेशनल गेम है और बहुत देर बाद एटी एट, नाइनटीन एटी के बाद अब एक ब्रॉन्ज मेडल आया।
जी
उससे पहले 72 ओलंपिक्स में ब्रॉन्ज मेडल था, जिसमें गुड पार्ट ये था, मेरे फादर भी थे, वो भी सरदार अजीत सिंह ओलंपियन, उनका 72 में ब्रॉन्ज मेडल था।
जी
और एक इसमें खुशी वाली और बात है, इसमें जो रुपिंदर लड़का है जो फुल बैक था, वो भी हमारा कज़न है, तो बहुत अच्छी बात है।
जी ओके
और ये एक नेशनल गेम बहुत देर से एक मेडल नहीं आ रहा था।
जी
ओलंपिक्स में सारे मेडल बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं, लेकिन एक नेशनल गेम को लेके सारे लोग बहुत ही मतलब एक्साइटेड होते हैं और बहुत देर से ये मेडल नहीं आ रहा था।
बिल्कुल
और ये मेडल आने से मेरे हिसाब से कम से कम 15-20 साल Hockey को बहुत अच्छा एक रिवाइवल मिला है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
जी
बाजी आपने किस एज में गेम शुरू करी और आपको सक्सेस कब मिली?
हमें, मैंने तो जब बचपन में खेलना शुरू किया, क्योंकि मेरे जो ताया जी थे वो भी 72 ओलंपिक्स के कैप्टन रहे हैं।
ओके
तो हमारी फैमिलीज में तीन ताया जी, फादर और माइसेल्फ, तो हम तीनों ही प्रेसिडेंट अवार्डी हैं, अर्जुन अवार्डी हैं।
तीन और आप? हाँ जी सुपर भाजी।
तो एक फैमिली में जैसे एक माहौल स्पोर्ट्स का था, तो स्कूल के बाद फादर साहब के साथ जाना, तो ऐसे ही धीरे धीरे शौक बन गया ये।
जी जी ओके ग्रेट। एंड uh, कितने साल लगे पाजी आपको, आपने प्रैक्टिस जब से शुरू करी और India जब आप खेले?
India जब मैं पहले उसके बाद स्पोर्ट्स स्कूल जलंधर चले गया था टेंथ में, और उसके बाद मैं एयर India एकेडमी दिल्ली थी, तो बहुत ही अच्छी एक एकेडमी है एयर India जो फ़्लाइट्स हैं, तो वहाँ पे मेरी सिलेक्शन हो गई थी।
जी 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 बिल्कुल हाँ जी हाँ जी
तो उसके बाद एक 1997 में जूनियर नेशनल हुई थी और जिसमें मेरे हाईएस्ट गोल थे और I score 29 goals.
ओके ओके
और उसके बाद जब जूनियर नेशनल का कैंप लगा जूनियर वर्ल्ड कप का 97 मिल्टन केन्स इंग्लैंड में जूनियर वर्ल्ड कप होना था, तो मैं मेरे ख्याल 16 साल का था और Hockey में अंडर 21 होता है, तो मेरे को कैंप में भी नहीं रखा था।
जी। ओके।
तो थोड़ा लोकल मीडिया लिखा भी अगर जूनियर नेशनल हो रही है, हाईएस्ट स्कोरर को कैंप में नहीं रख रहे, फिर ऐसी नेशनल का फ़ायदा क्या।
फ़ायदा क्या? <laughs> जी।
चलो मेरे को कैंप में रख लिया, पर मेरे को टीम में नहीं ले गए, चलो ड्रॉप हो गया।
ओके।
उसके बाद फिर मेहनत की, पर मैं फिर सीधा सीनियर टीम में आया।
ओके।
98 जो फर्स्ट मेरी कॉमनवेल्थ गेम थी और सबसे पहले मैं उसमें पार्टिसिपेट India टीम में आया, तो I was just 17 years old.
कॉमनवेल्थ
उसके बाद बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है क्योंकि मेरे को जूनियर वर्ल्ड कप में ड्रॉप कर दिया था। फिर उसके बाद 2000 में सिडनी ओलंपिक्स में मैंने फर्स्ट पार्टिसिपेट किया।
ओके।
जो 2001 जूनियर वर्ल्ड कप था उसमें हमारी एज आ रही थी मेरी, तो फिर देखो कितना, फिर इतनी मेहनत की, उसमें ही कैप्टन बन के गए, वही जूनियर वर्ल्ड कप, हाँ नाइनटी, और उसके बाद कैप्टन बन के गए और वो जूनियर वर्ल्ड कप जीत के भी आए हम।
जी। अच्छा जी। ओके। जहाँ पर ड्रॉप किया था और उसके बाद वहीं कैप्टन बने।
तो मतलब एक मेहनत, आप जो चीज़ मेहनत करोगे, एक टारगेट से करोगे तो अचीव ज़रूर होती है चीज़ें।
सुपर्ब सर, ग्रेट। जी सर, स्पोर्ट्स में एक चीज़ बहुत ज़्यादा सिखाई जाती है या अ, लोग प्रैक्टिस करके खुद ही सीख जाते हैं, वो है प्रेशर हैंडल करना। तो आप जब खेलते थे या आपने जब पहला मैच India के लिए रिप्रेजेंट किया तो किस तरीके का प्रेशर था और आपने किस तरीके से हैंडल किया उसे?
जो प्रेशर होता है ना वो बहुत ज़्यादा होता है, खास करके जैसे हमारे इंपॉर्टेंट गेम्स हैं, इंपॉर्टेंट टूर्नामेंट्स में, जो अगर हम फोर नेशन चल रहा है, कोई एशिया कप इतना नहीं होता, जैसे ओलंपिक्स आ गई, वर्ल्ड कप आ गई, Afro Asian games, champions trophy, इन मैचों में अपने जो इंडियंस हैं इसको बहुत फॉलो करते हैं मेजर टूर्नामेंट में, तो प्रेशर ज़रूर होता है, खास करके अगर आप पाकिस्तान के साथ मैच है तो उसमें बहुत प्रेशर होता है।
जी। जी। जी।
पर स्पोर्ट्स में जो मैंने सीखी है, एक बहुत ही अच्छी बात है भी आज अगर हम हारे हैं तो कल जीतेंगे, और कल अगर हारे हैं तो कल जीते हैं तो हार भी सकते हैं।
जी। हार भी सकते हैं।
सो आपको अपना फोकस ज़रूर और परफॉर्मेंस अपनी मेंटेन रखनी चाहिए।
<laughs> बिल्कुल। नहीं।
और ये चीज़ एक बड़ा स्टेबिलिटी जो मैंने सीखी है लाइफ में, वो एक स्पोर्ट्समैन ही समझ सकता है।
बिल्कुल। जी। बिल्कुल।
और एक स्पोर्ट्स के ज़रिए ही एक ही चीज़ है जिसमें हमारी नेशनल एंथम, अगर हम जीतते हैं टूर्नामेंट तो नेशनल एंथम जब होती है तो हमारा जब India का फ्लैग ऊपर जा रहा होता है तो वो जो आंखों में आंसू होते हैं वो एक ऐसी फीलिंग होती है जो बंदा खड़ा होता है अभी हाँ मैंने एक अचीव किया, और जब आपका फ्लैग ऊपर जा रहा होता है नेशनल एंथम में तो बड़ा एक इमोशनल सीन होता है।
जी। जी। बिल्कुल। और मोटिवेट होते हैं। हाँ जी। जी।
इसमें ये होता है आप कंट्री की रिस्पेक्ट करना सीखते हो, डिसिप्लिन और मॉरल बहुत हाई होता है, तो काफ़ी चीज़ें स्पोर्ट्स आपको सिखाती है लाइफ में।
बिल्कुल, हाँ जी। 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 जी बिल्कुल। सर, अ, एक स्पोर्ट्समैन, अ, जैसे अभी आपने कहा कि हारना या जीतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट है खेलना और लगे रहना।
जब हारते हैं सर हम, सो स्पेसिफिकली अगर हम देखें हमारे यंगस्टर्स जितनी बारी कई बार कोई फेल हो जाता है या कई बारी कुछ अचीव नहीं कर पाता तो हमारे ज़्यादातर लोग हार के घर बैठ जाते हैं। सो जब आप हारते थे सर, कोई मैच हारते थे या कहीं सिलेक्शन नहीं हो, होती थी, तो आपको वो हार को किस तरीके से लेते थे सर?
नहीं, मैंने बताया जैसे seventy one, nineteen seventy, ninety seven में जब मैं जूनियर हाईएस्ट स्कोरर था, मेरे को नहीं रखा, तो ये थोड़ी मेरे लिए दुनिया ख़त्म हो गई थी और मैंने और मेहनत की, मैं सीधा ही सीनियर टीम में आया।
जी। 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 जी बिल्कुल।
तो आजकल की नॉर्मल लाइफ में मैंने देखा है बहुत जल्दी लोग हिम्मत हार जाते हैं और एक बहुत जल्दी चीज़ को पाना चाहते हैं, तो इसीलिए एक प्रेशर में रहते हैं।
जी। माने जाते हैं, हाँ जी। जी।
आप एक अपने टारगेट को लेके चलो, मेहनत करो, आप ज़रूर वहाँ पे पहुँचते हो, ऐसी कोई बात नहीं है।
जी बिल्कुल। सर आजकल का टाइम है डिजिटल मीडिया का, और जिस टाइम पे आप खेलते थे उस टाइम इवन टेलीफोन्स की एक्सेसिबिलिटी भी बहुत कम थी और आप पूरे India में पूरे वर्ल्ड में ट्रैवल करते थे सर। सो आजकल तो हर चीज़ अप्रोचेबल है डिजिटल मीडिया के थ्रू या आप इंटरनेट के थ्रू किसी कहीं भी किसी भी टाइम कॉल लगा सकते हैं। आप इतने इतने दिन घर से बाहर रहते थे तो पेरेंट्स का वो क्या टेक होता था सर?
हाँ, पेरेंट्स का, क्योंकि एक Hockey ही एक ऐसी गेम है जो वर्ल्ड वाइड जो सेवन कॉन्टिनेंट्स हैं सब में खेली जाती है।
जी। जी बिल्कुल, हाँ जी।
जैसे हमारे क्रिकेट्स में फ्रेंड्स हैं, हरभजन है, ये सब मिलते रहते हैं, तो एक बड़ी लिमिटेड कंट्रीज़ में क्रिकेट होती है।
जी हाँ जी। बिल्कुल हाँ जी।
ऑस्ट्रेलिया जाएगी साल बाद जाएगी, या India में टूर्नामेंट्स, अब देखो न्यूजीलैंड भी आई हुई है तो India में हो रहा है।
मैक्सिमम बीस से बाईस कंट्रीज, हाँ जी। जी।
तो Hockey में ट्रैवलिंग बहुत ज़्यादा होती है और एक बैक टू बैक टूर्नामेंट्स बहुत होते हैं, क्योंकि अगर आप सर्किट देखो चार साल का आती हर एक चीज़ चार साल बाद है, पर वो हर एक साल बाद आ रही है।
बहुत ज़्यादा होती। जी। जी।
एशियन गेम चार साल बाद आती है, जब इस जैसे इस ईयर में एशियन गेम आई, नेक्स्ट ईयर में साथ में वर्ल्ड कप आ गया, साथ में ही ओलंपिक्स आ गई, तो सर, सर्किट वैसे ही चलता रहता है।
जी। वर्ल्ड कप आ गया, हाँ जी। ओलंपिक्स आ गई, हाँ जी।
तो इसके लिए उसमें जो आप सबसे ज़्यादा अपने आप को फिज़िकल फिट, डिसिप्लिन, और हमारे जो कैंप भी लगते थे, कम से कम बीस बीस दिन के कैंप लगते थे, और फिर उसके बाद ट्रैवलिंग टाइम, और जब ट्रैवल करते थे तो होम को तो हम मिस करते थे, ज़रूर करते थे।
बिल्कुल, हाँ जी। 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 जी जी। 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 जी।
और तब इतना सीधा फ़ोन्स नहीं होते थे, कार्ड्स होते थे, तो यूज़ टू कार्ड से अपना इंटर कॉलिंग जो भी करते थे।
अच्छा जी। हाँ जी।
तो मिस तो इतने दिन रह रह के मिस तो करता है, लेकिन आपका फर्स्ट घर जहां आप कैंप में खेल रहे हो, अगर हमने नौ साल India टीम में खेले, तो जो टीम प्लेयर्स हैं, कोचेज़ हैं, तो वही आपका घर बन जाता है।
जी। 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 घर बन जाते हैं, हाँ जी।
एक्चुअली जो मेन घर होता है वो सेकंड होम होता है।
जी हाँ जी।
हाँ ठीक है, कभी होम से कहे तो दो तीन लगे, फिर जाना तो फिर कैंप में ही है, तो ये चलता रहता है।
हाँ जी। कैंप में ही पड़ता है, हाँ जी। सर सोलह बंदों की टीम होती है, कोचेज होते हैं, तो टोटल स्टाफ अप्रॉक्सीमेटली मिला के बाईस तेईस बंदे होते हैं। सर वो यूनिटी, वो वननेस के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे कि किस तरीके की मस्ती होती है, किस तरीके से एक दूसरे का साथ देते हैं?
जब टीम गेम होती है ना, उसमें एक तो टीम Hockey की टीम गेम है, तो सभी प्लेयर्स आपस में इतना ज़्यादा होते हैं, मतलब अगर आप सोचोगे हमने फ़्लाइट में भी ट्रैवल किया ना, तो वहाँ से एंटरटेनमेंट मौज मस्ती शुरू हुई थी।
जी। जी।
ये नहीं मतलब ये मस्ती हम बाहर जा रहे हैं, मतलब आपस में पंगे एक दूसरे के साथ, जहाँ कोई को पैसेंजर बैठा है उसको बारी बारी बोलना एक्सक्यूज़ मी, वो देख रहा है, हम अपने तो जो उस टीम की जोन में अगर को प्राइवेट बंदा आ गया तो वो तो परेशान हो जाता है।
शुरू हो जाती जी। हाँ जी। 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 जी।
तो काफ़ी मस्ती चलती रहती है क्योंकि हम इकट्ठे खेल रहे हैं, इकट्ठा ट्रैवल कर रहे हैं, तो बड़ी सारी मेमोरीज ऐसी हैं।
जी। जी। जी बिल्कुल। बिल्कुल। सुपर्ब। सर, जब बीस हज़ार तीस हज़ार लोग सारे आसपास बैठे होते हैं, क्राउड बैठा होता है and they are cheering for you और वो they are cheering for the other team, तो उस टाइम प्रेशर को आप कैसे, how do you concentrate sir?
नहीं, कॉन्सेंट्रेट तो ये लगता है भी ये हम तो ये सोचते हैं ये जितने भी लोग हैं ये वेले हैं जो हमें देखने आए हैं, हम अपना काम करने आए हैं।
हाँ जी। <laughs> हाँ जी। हाँ जी बिल्कुल।
तो इस चीज़ें मोटिवेशन होती है। अगर आप मेजर टूर्नामेंट्स खेल रहे हो, अगर उस कंट्री में खेल रहे हो, सपोज ऑस्ट्रेलिया में खेल रहे हो, तो वहाँ पे ऑफकोर्स ऑस्ट्रेलियन ज़्यादा होंगे, पर हमारे इंडियंस बहुत मैच देखने आते हैं तो इतना होता नहीं।
जी। जी बिल्कुल। हाँ जी।
सबसे ज़्यादा एक्साइटमेंट होती है जैसे हम पाकिस्तान के साथ खेल रहे हैं, सपोज हम कुआलालंपुर खेल रहे हैं तो स्टेडियम पूरा पैक्ड होता है, हाफ स्टेडियम पाकिस्तान वाले होते हैं तो इंडियन, वो एक अलग मज़ा है।
जी। बिल्कुल। जी। जी बिल्कुल बिल्कुल।
प्रेशर वाली कोई बात नहीं होती इतनी।
अच्छा, प्रेशर नहीं फील होता।
प्रेशर अगर हम India में खेल रहे हैं सपोज मेजर टूर्नामेंट है, वो ज़रूर होता है।
जी। <laughs> अपने होम टाउन में या होम कंट्री में।
हाँ, एक्सपेक्टेशन, हाँ हाँ, एक्सपेक्टेशन बहुत होती है।
हाँ जी। सो एक्सपेक्टेशन बहुत होती होगी उस टाइम पे। Sir, sportsman faces a lot of injuries and due to injuries काफ़ी लोग uh, को करियर ड्रॉप भी करना पड़ता है सर। सो, उन इंजरीज के बारे में आप क्या बोलना चाहेंगे कि how to overcome those injuries, because वो ऐसी चीज़ होती है कि एक स्पोर्ट्समैन के करियर में आती ही आती है सर।
Hockey एक body to body contact game है, तो इंजरीज तो हंड्रेड परसेंट आएंगी।
जी बिल्कुल। जी।
तो कई प्लेयर्स की मैंने पहले बताया था बहुत बैड लक है, हमारे से भी अच्छे प्लेयर थे, पर जो मेजर टूर्नामेंट्स में आके उनकी इंजरी हो गई और वही कंट्री वही हम टूर्नामेंट जीते, तो बैड लक फॉर देम।
जी। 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 बिल्कुल हाँ जी।
तो ये एक पार्ट ऑफ लाइफ है।
जी।
तो इंजरीज कुछ ऐसी होती है, टाइम तो लगता ही है रिकवर करने में।
जी।
तो ये डिपेंड करता है भी उस टाइम पे मेजर टूर्नामेंट में हम यही अरदास करते होते हैं सभी भी भगवान हमारा शरीर ठीक रखे, क्योंकि कोई ऐसी इंजरी ना हो जाए तो टूर्नामेंट से बाहर होना पड़े।
जी। ना हो जाए। बिल्कुल, क्योंकि वो इतने सालों की मेहनत।
सालों की मेहनत और एक दिन की ऐसी इंजरी हो गई, फॉर एग्जांपल कोई ऐसी चोट लगी आपका एंकल फ्रैक्चर हो गया, तो उसमें आपको तीन महीने गए।
हाँ जी। हाँ जी। जी। बिल्कुल। सर, आपके साथ कभी ऐसा इंसिडेंट हुआ?
नहीं, टचवुड अभी नहीं हुआ, लेकिन हाँ स्टिचेस तो इतने चलते रहते हैं, क्योंकि हमारी Hockey गेम में चोट लग जाए तो जैसे आप खेल रहे हैं तो लगे तो बोला यार कोई गल नहीं, आठ स्टिचेस ही हैं, कोई गल नहीं, फ्रैक्चर नहीं है।
हाँ जी। अच्छा जी। जी। आज हाँ जी, हाँ।
फ्रैक्चर को थोड़ा हम पैनिक मानते हैं।
पैनिक करते हैं, ओके।
बाकी Hockey का कॉन्टैक्ट गेम है, दस पंद्रह स्टिचेस लग गए, बॉल लगी तो वो चलती रहती है, ये सब स्टिचेस कहीं ना कहीं चलते रहते हैं, लेग्स पे चलते रहते हैं।
जी। एक नॉर्मली हाँ जी।
स्टिचेस हमें इतना सीरियस नहीं लेते।
<laughs> सीरियस नहीं लेते।
फ्रैक्चर है तो क्यों फ्रैक्चर को टाइम लगेगा, स्टिचेस में तो आप खेल भी लोगे, कोई बात नहीं।
जी जी। बिल्कुल हाँ जी हाँ। अगर हम 97 से बात करें और आज 2021 की बात करें, hockey has evolved a lot. People have started watching it, loving it, and they have started giving full interest in hockey. How do you see that change, sir?
कोई भी जो अपनी कंट्री है, अपने लोग बहुत ज़्यादा चीज़ें जल्दी भूलते हैं और एक्सपेक्टेशन बहुत हाई होती है।
जी। जी। जी।
तो जब हम भी खेल रहे थे, हमारा जब हम 2000 जूनियर वर्ल्ड कप जीत के आए ये सब, तो जो प्रोफेशनलिज्म हमारे टाइम भी आ रही थी, हमने भी अच्छी अच्छी कंपनीज को साइन किए थे।
जी। जी। जी।
तो जैसे जैसे आप जीतोगे तो ये चीज़ें साथ में आएंगी आएंगी।
जी। जी जी बिल्कुल।
और जैसे अब लड़के जीत खेल के है, अच्छी टीम है, परफॉर्म अच्छा कर रहे हैं, तो अभी भी देखो रेड बुल, एडिडास, सब स्पॉन्सर तो हमेशा होते होते हैं, लेकिन आपको इस चीज़ को पाने के लिए जीतना पड़ेगा।
जी हाँ जी। जी सारे स्पॉन्सर्स हैं हाँ जी। जी।
और Hockey एक टीम गेम है। अभी प्रोफेशनलिज्म लाने में जैसे पहले 35 मिनट के बाद एक हाफ टाइम होता था, अभी फोर हाफ्स कर दिए ताकि उसमें ज़्यादा एड्स आएँ।
जी। जी। जी।
सो ये थोड़ी चीज़ें मैटर करती हैं।
चीज़ें मैटर करती हैं बिल्कुल sir. It's a seventy minute game और उसमें अब चार हाफ्स डिवाइड कर दिए हैं सर। और इतनी फास्ट होने के कारण फिटनेस लेवल बहुत ज़्यादा as compare to other games हमें हाई चाहिए होता है सर। तो उसकी कितनी देर से आप प्रैक्टिस करते हैं सर?
फिटनेस Hockey में सबसे ज़्यादा चाहिए, क्योंकि एक तो जब एस्ट्रोटर्फ पे खेल रहे हैं उसमें पानी लगा होता है और उससे पानी से बहुत हैवी हो जाती है।
जी। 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 हैवी हो जाती है।
और एक Hockey ऐसी गेम है जो एक सेकंड में आपको पूरी बॉडी में टर्न करना पड़ता है, तो इंजरीज भी बहुत हैं।
जी। जी।
तो इसमें रिफ्लेक्सेस का बहुत ज़रूरी इंपॉर्टेंट पार्ट है।
बिल्कुल हाँ जी हाँ हाँ।
इस अगर आप किसी को पास दे रहे हो, फोर्थ सेकंड भी डिले हो गए तो पास सही नहीं जाएगा।
जी जी। पास नहीं।
आई कॉन्टैक्ट बहुत ज़रूरी है प्लेयर्स के साथ। तो फिटनेस का तो बहुत ज़्यादा एक इंपॉर्टेंट रोल है।
बहुत बढ़िया।
पहले हमारे टाइम पे ज़्यादा रनिंग चलती थी तो वेट्स कम थे।
जी। जी।
अभी जैसे हाफ ज़्यादा हो गए तो अभी प्लेयर्स ज़्यादा चेंज कर सकते हैं, तो अभी वेट ट्रेनिंग ज़्यादा होगी और एंड्योरेंस कम होगी, क्योंकि एंड्योरेंस तो Hockey में ही बहुत होती है।
जी। ओके। ओके। जी बिल्कुल हाँ जी हाँ जी।
और फिटनेस तो इतनी ज़रूरी है जो मेजर प्लेयर्स के लिए, तो एवरेज हमारा नौ से दस किलोमीटर एक मैच में होता ही है।
ओके।
नहीं, हाँ नहीं ना।
सो उसको मेंटेन करने के लिए बहुत ज़्यादा एफर्ट लगता है।
और फिर अगले दिन कोई मेजर टूर्नामेंट के बाद आप फिर नेक्स्ट मैच है उसको रिकवरी करनी है, तो काफ़ी चीज़ें होती हैं इसमें।
जी। हाँ जी। काफ़ी चीज़ें हैं। सर कोई ऐसा इंसिडेंट जहाँ आप बहुत ज़्यादा डीमोटिवेट हो गए थे और उसके बाद आपने रिकवर किया और कुछ चेंज किया और आप आगे बढ़े, कोई भी मैच का इंसिडेंट या कोई भी चीज़ का सर?
एक तो मेरे साथ वो इंसिडेंट था जो जूनियर वर्ल्ड कप वाला आपको पता है, पहले निकाल दिया था।
जी हाँ जी हाँ जी वो आपने बताया हाँ जी।
और एक हमारे लिए बड़ा इंपॉर्टेंट था जब हम टू थाउजेंड सिडनी ओलंपिक्स खेल रहे थे, वो आज की तक की बेस्ट टीम थी मेरे हिसाब से।
जी। अच्छा जी अच्छा जी। सो कौन कौन प्लेयर थे उस टाइम पे सर?
और हमारे साथ धनराज पिल्ले, साबू विरकी, मुकेश, बलजीत ढिल्लों, बलजीत सैनी, दीपक ठाकुर, प्रभजोत, तो समीर दाद।
जी ओ जी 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 जी
तो वो टीम एक बहुत अच्छी टीम थी और बहुत सालों बाद हमने बहुत क्लोज थे मेडल के।
जी
और एक पोलैंड के साथ हमारा बड़ा एक इंपॉर्टेंट मैच था। अगर पोलैंड से हम टू टू ड्रॉ भी हो जाते तो हम सेमीफाइनल में चले गए थे।
जी
जब सेमीफाइनल में आए थे तो मेडल हमारा श्योर था और सिर्फ एक मिनट रह गया था, हम वन ज़ीरो से जीत रहे थे और एक मिनट जब कम हो गया तो हम वन वन ड्रॉ हुए और हम पूल से बाहर हो गए।
जी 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 जी।
तो वेरी वेरी शॉकिंग।
ओहो। जी
कुछ प्लेयर तो वहाँ पे ऐसे रोए जैसे घर में किसी की डेथ हो जाती है, तो दो दिन तक कोई नॉर्मल नहीं हुआ, मतलब इतना बड़ा शौक लगा उस चीज़ का।
जी।
तो फिर आगे टूर्नामेंट्स आते रहते हैं तो, तो
आते रहते हैं। जब आप हार के आते हैं सर, कई बारी अनफॉर्चुनेट है ये वैसे, कई बारी आप देश में वापस आते हैं तो काफ़ी निंदा भी होती है कि हाँ जी।
नहीं, निंदा तो एयरपोर्ट से शुरू हो जाती है। अगर हम कोई लास्ट मैच ऐसी टीम से हारे, क्योंकि लोगों को ना कि पाकिस्तान में ऐसे बड़े इमोशन जुड़े होते हैं, वो कहते हैं बाकी सारे हारे हुए, पाकिस्तान जीत गए, जीत गए टूर्नामेंट।
जी बिल्कुल, हाँ जी, बिल्कुल सही कह रहे हैं। हाँ जी, हाँ जी।
तो अगर कई बार हम उनसे लास्ट में हार के एयरपोर्ट पे पहुंच रहे होते हैं तो हमें पता बाहर तो मीडिया चलो होता ही हो, तो क्वेश्चन कोच देगा या जो भी।
जी। पूछे गए हैं।
जो इमिग्रेशन स्टैम्प वाले होते हैं वो भी हमारे ऐसे इमिग्रेशन स्टैम्प लगाते हैं, मतलब हमारी तरफ देखते नहीं कभी, वो सिर्फ इतना करते हैं पासपोर्ट दो जी, और ऐसे स्टैम्प मारते हैं जैसे मतलब गुस्से से, मतलब चीज़ें होती हैं, बड़ा बड़ा तब बड़ा बैड फील होता है।
हाँ जी। <laughs> हाँ जी। जी बिल्कुल।
हाँ, तो ये चलता रहता है ये सब।
और आप ये चलता रहता है सर।
एक्सपेक्टेशन है, जीतोगे लोग गले लगाएंगे, थोड़ा नाराज़गी भी बनती है।
बिल्कुल सर। सर आपने कैप्टनसी भी करी है इंडियन टीम की, एज अ लीडर आपने टीम को कैसे मोटिवेट रखते थे आप?
जब आपको कैप्टन बना देते हैं और वो भी नेशनल टीम का एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, तो you have to be very much बाकियों से डिसिप्लिन में, क्योंकि बाकी तो फिर भी कहीं ना कहीं बाहर गए, घूमने चले गए, तो क्योंकि आप कोचेस के साथ मीटिंग में इन्वॉल्व हो, जो वहाँ लोकल कमेटी है उनके साथ मीटिंग्स होती हैं, तो प्रेशर एक अलग सा बन जाता है, रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है।
ji. जी। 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 जी बिल्कुल, हाँ जी। जी। जी।
तो सारे प्लेयर्स को इकट्ठा रखना, फिर आप जो फर्स्ट इलेवन अनाउंस कर रहे हो तब भी नाराज़गी कई प्लेयरों की भी मेरे को खिलाया नहीं, तो बड़ा बैलेंस करके फिर आपको करना पड़ता है।
जी। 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 हाँ जी।
जब आप
सो ऐसे कई बार होता होगा सर कि आपने टीम अनाउंस करी और अ, कई प्लेयर्स को लगता है कि मुझे खिलाया नहीं, तो वो आफ्टर द मैच आपके साथ आके
हाँ वो तो हाँ हाँ फर्स्ट इलेवन में अगर नहीं डाला तब पंगा पड़ जाता है, फिर उसको बैलेंस करना पड़ता है, ये चलता रहता है।
<laughs> हाँ जी।
और ख़ास करके उस पर अगर वो मैच हार गए फिर तो बहुत ज़्यादा पंगा पड़ जाता है।
नहीं जी। जी बिल्कुल। <laughs> सर ऐसी तीन चीज़ें जो आपने during all your journey of sports, तीन ऐसी चीज़ें जो आप यंगस्टर्स को एडवाइस करना चाहोगे, तीन ऐसी चीज़ें जो आपने स्पोर्ट्स से सीखी हैं sir.
Discipline, Respect your nation, जहाँ आप रह रहे हो, तो ये एक बड़ा इम्पोर्टेंट है भी आप अपने, मैं बहुत सारी कंट्रीज़ में हम जाते हैं तो बहुत लोग बहुत अपनी कंट्री को ना बहुत ज़्यादा करते हैं, हम भी करते हैं पर हम बोलते हैं लेकिन थोड़ा अंदर से हम, तो discipline, respect for the nation और अपना एक फोकस भी एक लाइफ का आप में एजेंडा होना चाहिए कि आज मैं सुबह उठा हूँ यूथ के लिए, आज मैंने करना क्या है,
ji. जी। वेरी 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 ट्रू। जी बिल्कुल। हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी। <laughs> जी। जी। जी बिल्कुल।
तो तभी आप उस टारगेट पे पहुंचोगे। ये नहीं भी सडन आपकी एज होगी और आपको फिर कहोगे मैं तो यहाँ पहुँचा ही नहीं, तो आपको नीचे से बेस बना के एक सक्सेस मिलता है।
जी। हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल। ओ जी बिल्कुल।
तो ये तीन चीज़ें बहुत एक सीखी जो स्पोर्ट्स में।
बिल्कुल सही कहा सर आपने। सर आजकल because of the virtual world sir, जैसे आपके टाइम में लोग फिजिकल फिटनेस बहुत ज़्यादा करते थे, not only if they are playing sports, अगर वो नहीं भी कर रहे हैं तो फिजिकली बहुत ज़्यादा फिट लोग थे। आजकल अगर आप बच्चे देखोगे सारा दिन कंप्यूटर पे या वीडियो गेम्स खेलते रहते हैं या घर पे बैठे रहते हैं सर, स्पेशली उनके लिए आपका क्या मैसेज है सर? हाउ मच फिटनेस और स्पोर्ट्स इज इंपॉर्टेंट इन लाइफ?
नहीं, बच ये चीज़ पहले बच्चों के लिए मैसेज ज़रूरी नहीं है, ये उनके पेरेंट्स के लिए ज़रूरी मैसेज होना चाहिए भी आप अपने ये नहीं भी आप स्पोर्ट्स में डाल रहे हो और इनको India खिलाना है नेशनल के लिए।
<laughs> हाँ जी। जी।
स्पोर्ट्स में डालने के लिए बच्चे की तीन बहुत ज़्यादा एक डिसिप्लिन में रहते हैं और अपना टाइम पे खाते हैं, टाइम पर सोते हैं और फालतू चीज़ों से बहुत दूर रहते हैं।
जी। जी। जी बिल्कुल, हाँ जी, हाँ जी।
तो एक स्पोर्ट्स कोई भी गेम हो, हर एक पहले लोग कोई ना कोई लोग, आप अपने पेरेंट्स को देख लो, कितने भी देख लो, कोई ना कोई स्पोर्ट्स में वो पक्का टीवी पे देखते थे और एक गेम वो खेलते थे।
जी। बिल्कुल। जी। हाँ जी बिल्कुल, खेलते थे, हाँ जी, हम्म।
तो आजकल वो चीज़ें मिसिंग है। आजकल पेरेंट्स हर एक कोई पढ़ाई पढ़ाई कर रहा है, पढ़ाई भी बहुत ज़रूरी है, लेकिन एक घंटे के लिए अपने बच्चे को स्पोर्ट्स ज़रूर करानी चाहिए, उससे ही माइंड फ्रेश और डेवलप होता है।
जी, हाँ जी। जी। सर स्पोर्ट्समैन की लाइफ में एक पर्सनैलिटी डेवलपमेंट एक चीज़ है, उसमें स्पोर्ट्स का क्या रोल है सर?
स्पोर्ट्स का बहुत बड़ा रोल है, क्योंकि आप एक जब आप स्पोर्ट्स करते हो, आप अपना फिटनेस का ध्यान रखते हो और एक लाइफ में डिसिप्लिन के रहते हो और बहुत चीज़ें मैटर करती हैं, कॉन्फिडेंस मैटर करता है और पॉजिटिविटी बहुत होती है एक स्पोर्ट्समैन में और हार जीतने का एक जज्बा होता है, तो ये चीज़ें बहुत मैटर करती हैं।
जी। जी। सर जैसे अभी कई बार क्या होता है कि थोड़ा सा फनी मेरे मन में एक क्वेश्चन आया कि इंग्लिश बोलने से बहुत सारे स्पोर्ट्समैन हिचक हिचकिचाते हैं जब वो बेसिकली कहीं अवार्ड शो पे जाते हैं या उन्हें कोई मैन ऑफ द मैच या man of the series award मिल रहा है। सो इस तरीके की कोई फनी मोमेंट सर?
नहीं, काफ़ी फनी मोमेंट्स है। कई बार तो लड़के कहते हैं यार खेले अच्छे थे, कहते हैं यार सर मैन ऑफ द मैच नहीं निकाले, होर नवा पंगा पै जाऊगा, <laughs> हुण पंद्रह मिनट इंटरव्यू कौन देगा, तो होती रहते हैं।
हाँ जी। स्पेशली आजकल तो मेरे ख्याल से सर पर्सनालिटी डेवलपमेंट क्लासेस भी लगने लगी हैं इन।
हाँ, अब ऐसा आजकल में कोई प्रॉब्लम नहीं है ऐसी, सब लड़के पढ़े लिखे आ रहे हैं और ये चीज़ें आजकल सोशल मीडिया पे इतना कुछ है तो बंदा डेवलप काफ़ी कुछ कर लेता है।
हाँ जी। जी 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 बिल्कुल डेवलप हो
कई बार तो प्लेयर ऐसे है, चलो नाम नहीं लूँगा, उनको मैन ऑफ द मैच मिल रहा है तो वो बहाना मार के भी मेरा एंकल पेन है तो दूसरे प्लेयर को भेज रहे हैं, तू मेरी जगह पे अवार्ड ले ले, तो ये चलता रहता है।
नुकसान करवा देते हैं।
हाँ हाँ, ये ताकि मेरे को बोलना ना पड़े कुछ।
नए स्टूडेंट्स या नए बच्चे जो कि स्पोर्ट्स में आना चाहते हैं, कई बार उनको ये नहीं पता लगता कि हम किस रास्ते से शुरू करें और किधर को जाएं, हमें कितना एफर्ट लगेगा। तो उनके लिए कुछ गाइडेंस जो बच्चे Hockey में basically they want to become a hockey player sir.
देखो, उनके लिए थोड़ा सा हमारे जो स्कूल्स हैं, गवर्नमेंट स्कूल्स हैं जहाँ प्राइवेट स्कूल्स हैं, थोड़ा गवर्नमेंट को इन चीज़ में इन्वॉल्व होना चाहिए।
जी।
मैं ढाई साल हॉलैंड लीग खेला था, तो वह बहुत ही प्रोफेशनल लीग थी, तो वहीं पे रहते थे।
ओके। जी।
मतलब हमारी जो क्लब थी, एक इसके लिए कल्चर होना बहुत ज़रूरी है।
जी। जी।
कल्चर होना बहुत ज़रूरी है, जो हमारे India में एक स्पोर्ट्स कल्चर नहीं है।
जी बिल्कुल।
वहाँ पे ढाई साल रहने मैं रहा वहाँ पे, और हमारी क्लब के पास नौ एस्ट्रोटर्फ थी और तेरह सौ बच्चा रजिस्टर्ड था।
अच्छा जी। ओके।
और मैं शौक था, मतलब ही साढ़े चार सौ अंडर ट्वेल्व लड़कियाँ गोलकीपर रजिस्टर्ड थी।
जी। Okay sir, sir huge number.
तो सिर्फ अंडर ट्वेल्व गोलकीपर, और क्लब में दो लड़कियाँ खेलेंगी।
जी हाँ जी।
तो अगर क्लब में वो उनमें से कितना अच्छा लड़की आएंगी जो परफॉर्म करेंगी या लड़के हैं, तो जब India जब नेशनल टीम में वो आएंगे तो कितना बेस्ट।
जी, हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल, हाँ जी, क्या कंपटीशन हेल्दी। बिल्कुल सर, बिल्कुल।
तो हमारा थोड़ा सा कल्चर एक डेवलप होने की ज़रूरत है। आजकल सभी पंजाब में लोग बाहर भागने की तैयारी है आजकल, तो मेहनत करना नहीं चाहते मेरे हिसाब से।
जी। ये बड़ा आपने सर सही पॉइंट पकड़ा, आजकल हर बंदा बाहर जाना चाहता है। इस पर्टिकुलर पॉइंट पे सर आप क्या कहना चाहेंगे कि India में कितनी अपॉर्चुनिटीज़ हैं, कितने तरीके की फील्ड्स हैं, तो उन बच्चों के लिए तो सर बाहर ही जाना चाहते हैं।
वही ना, यहाँ पे बाहर जाके इतनी मेहनत करेंगे तो यहाँ भी कर लो मेहनत।
जी। बिल्कुल, हाँ जी।
तो अब ना यहाँ पे भी देखो कितने सक्सेसफुल लोग हैं हर एक फील्ड में, तो मेहनत तो करनी पड़ेगी ना,
जी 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 जी। बिल्कुल सर, बिल्कुल बिल्कुल।
तो ईजी हर एक चीज़ मिलेगी नहीं।
जी।
तो आजकल नई generation they want everything to become very fast, तो ट्रेनिंग अपनी मेहनत कम करो और रिजल्ट जल्दी मिलना चाहिए, इसीलिए भाग रहे हैं।
बिल्कुल सर, हाँ जी। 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 जी, और वो पेशेंस जो आपने वर्ड यूज़ किया वो बहुत कम हो गई है।
पेशेंस, पेशेंस, पेशेंस तो रहा ही नहीं ना पेरेंट्स में ना बच्चों में।
हाँ जी। जी सर, अब आप पुलिस में हैं सर, और आप काफ़ी ऐसे केसेस भी देखते होंगे जहाँ पर आप ये समझ सुनते होगे या समझते होंगे कि पेशेंस लूज़ कर गए हैं बच्चे या किस तरीके से हैं। सो, कुछ यूथ के लिए आप कुछ कहना चाहेंगे इस पर्टिकुलर?
का डिप्टी कमिश्नर पुलिस लुधियाना था तो काफ़ी अब तो पुलिस में बहुत देर हो गई, तो बड़ा अफसोस होता है छोटी सी बात पे सुसाइड कर लिया किसी ने, और उसके वो सुसाइड करने वाला तो चले गया, जो उसके पीछे हैं वो बेचारा सारी उम्र के लिए पीछे अकेले रह गए।
जी। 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 जी।
तो पेशेंस लेवल बहुत कम हो गया है, और एक बर्दाश्त करने की किसी ने थोड़ा सा कुछ कह दिया तो हर एक चीज़ आजकल ईगो लेवल हर एक का इतना हाई है, तो हर एक कोई पता नहीं क्यों एक दूसरे से लड़ने के लिए।
बहुत कम हो गया। जी। हाँ जी, बिल्कुल। जी, उतावला है।
तो जब पेशेंस रहेगा, ये आप अगर स्पोर्ट्स में रहोगे तो आप सीखोगे सारा कुछ।
हाँ जी। जी बिल्कुल, हाँ जी बिल्कुल। Sir, thank you very much for sparing such a lovely time. And anything, any one line you want to tell the audience sir कि ये चीज़ उन्हें फॉलो करनी चाहिए, तो वो प्लीज़ ज़रूर सर आप बताएं।
Thank you, thank you. पहले तो I am very thankful to this Friday talk show and specially thanks to you. आपका बड़ा सुना था, बड़ा अच्छा रहा, बड़ा एक हेल्दी डिस्कशन थी स्पोर्ट्स पे।
Thank you sir.
तो व्यूअर्स के लिए मैं यही कहूँगा भी एक फोकस रखो और एक लाइफ में सेल्फ रिस्पेक्ट ज़रूर अपने आप में होनी चाहिए।
जी। जी।
इससे आगे इससे नीचे मैं ऐसा काम नहीं करूँगा कभी, चाहे वो सड़क पे कुछ चीज़ फेंकने वाली है, हम शीशा नीचे करते हैं फेंक देते हैं।
जी। जी।
तो जब अपने आप में एक सेल्फ रिस्पेक्ट और नेशन के लिए रिस्पेक्ट होगी तो बहुत चीज़ें अपने आप सही हो जाती हैं।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये एक बहुत ज़रूरी है, अपने पेरेंट्स की रिस्पेक्ट करो, नशों से दूर रहो, और अपना एक जैसे बोला था डेली का एक टारगेट होना चाहिए भी आज मैंने कितना एफर्ट करके एक स्टेप आगे आना है, तभी हम वहाँ तक पहुँच पाएंगे।
जी। जी। बिल्कुल सर, आगे आना है। Thank you very much Gagan Ajit sir for coming and sparing your time. Thank you very much. See you next week. Thank you very much.